मैं आपको यह भी याद दिला दूं कि सुप्रीम कोर्ट में अभी फाइनल फैसला क्या है हमें पता नहीं, पर जब हाई कोर्ट में यह मामला गया था तब वहां पर क्या बोला था कोर्ट ने? तब बोला था कि cbi ने जो जो काम किए हैं उसमें कोई दुर्भावना नहीं है और cbi ने ये अच्छे से दिखा दिया है कि जो आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो हैं वो गवाहों को प्रभावित कर सकते हैं। तो जो निचली अदालत थी उन्होंने ये तो कहा था कि कोई दुर्भावना नहीं है अभी तक जो एक्शन लिए गए हैं उसमें।
देखिए पद्मजा जी, हिंदुस्तान के अंदर, भारत के अंदर आ, कानून का राज है। अगर निचली कोर्ट कोई बात कहती है, कोई ऑब्जर्वेशन दे या तक कि कोई फैसला भी दे दे, तो तरीका लोकतंत्र में यह है कि हम उसके ऊपर वाली अदालत में जाए, हम जाते रहें और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट जब कोई बात कह दे तो वो हिंदुस्तान का कानून बन जाता है।
हम्म।
ये बात अलग है कि हमारे आरपी सिंह साहब की पार्टी उस कानून को भी नहीं मानती, तो सुप्रीम कोर्ट ने जब कहा कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार को अधिकार है कि वो दिल्ली की सरकार को चलाएं, ट्रांसफर पोस्टिंग कर सके, तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट संसद में जाकर इस कानून को बदल दिया।
अच्छा।
जिस पार्टी को ये सुपारी पार्टी कह रहे थे उससे बुरी तरीके से डर गए। तो सुप्रीम कोर्ट जो कहता है वो देश का कानून है, आप इस बात को मान लीजिए, क्योंकि वो कानून की ही व्याख्या करते हैं। हाई कोर्ट ने क्या कहा, मुझे लगता है कि हाई कोर्ट का पूरा सम्मान करते हुए जब सुप्रीम कोर्ट कोई बात कोर्ट कोई बात कर देता है तो उस बात को ओवरराइट कर दिया गया है, वो अब बात नहीं रही, उस फैसले को पलट दिया जा सकता है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि जिस तरीके से बहस को आरपी सिंह साहब के पास शायद ना हो, आपके पास में जरूर होगी, जिस तरीके से कहा गया है और बार बार चीफ जस्टिस ने इस बात को कहा कि निचली अदालतें जमानत देने से डर रही हैं, ऐसा माहौल बनाया गया है।
हम्म।
अब बेल लेना अधिकार है, अगर आप किसी आदमी की आजादी को छीन को जेल में डाल रहे हो, वो आदमी देश का मुख्यमंत्री है, इतनी बड़ी पोस्ट पे बैठा हुआ, और आपको उसके बाद में कोई पुख्ता रीजन होना चाहिए उसको जेल में रखने का। तो मुझे लगता है कि बहुत ही शर्मनाक है बीजेपी के लिए ये।
ना बताइए आरपी सिंह जी, ये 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 मुख्य मुद्दा है कि बाकी लोगों के भी केस में क्या क्या हुआ था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि निचली अदालतें डर रही हैं, जबकि बेल तो रूल होना चाहिए, जेल नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
उन सबको उन्होंने बेल दे दी, तो अब केजरीवाल जी भी उसी रास्ते जा रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल बेल, मैं यही कह रहा हूं आपसे बार बार कि बीजेपी वाले शोर मचाते थे भाई
नहीं नहीं, आरपी सिंह जी को जवाब देने दीजिए।
पद्मजा, पहले
बेल क्यों नहीं मिल रही।
हाँ
कानून फीमेल एक्ट में उन्होंने ऐसा बना दिया था कि बेल मिलनी लगभग नामुमकिन हो गई थी, बहुत मुश्किल थी, क्योंकि आपको प्रूव करना है आपने कोई दोष नहीं करा।
ठीक है, सरकारी तंत्र का गलत इस्तेमाल की ही बात आ गई है।
लेकिन अब जो सुप्रीम कोर्ट ने करा, जब सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि एक तरफा गदर मचाई जा रही है भारत की सरकार अपने विरोधियों को जेल में डाल रही है चुनावों को जीतने के लिए, तो मुझे लगता है मैं जितनी बार बाबा साहब अंबेडकर का धन्यवाद दूं, क्योंकि सिंह साहब की पार्टी दरअसल बाबा साहब अंबेडकर से थोड़ी सी नाराज रहती है, चिढ़ती है कि अब उनके संविधान से चिढ़ है इनको।
ठीक है ठीक है, आरपी सिंह जी को जवाब देने दीजिए। अरे उन, उनको जवाब तो देने दीजिए। आरपी सिंह जी,
राजेश जी ने अभी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ जाकर दिल्ली भारत सरकार ने अधिकार ले ली दिल्ली सरकार। कुछ ऐसा हुआ ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट का पूरा फैसला पढ़ना, असल में क्या आधी अधूरी जानकारी के आधार पर सारी बातचीत करते हैं और आज भी आधी अधूरी जानकारी के आधार पर सारी बातचीत करें। और ये ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि केंद्र सरकार को अधिकार है कि इसमें चाहे तो कुछ आ, कुछ चेंजेस कर कर इसमें प्रावधान नहीं ला, ला सकती है। ये उसी कोर्ट के फैसले में था जिसको आप अभी गा रहे थे, और उसी के अंतर्गत नहीं तो आप वापस सुप्रीम कोर्ट चले गए होते अब तक, और आपने जो पार्लियामेंट ने फैसला किया था उसके खिलाफ भी कोर्ट में चले गए होते, परंतु आपने ऐसा नहीं किया क्योंकि पता कि आप कोर्ट ने वो एक विंडो छोड़ी थी और वो छोड़ी विंडो तो हमने मतलब उसको कार्यान्वित किया। परंतु ये आपकी सोच है, परंतु जो मूल बात है, जो ये अपने छाती पीट रहे छा, छाती ठोक रहे थे, कह रहे थे कि नहीं नहीं बड़े पढ़े लिखे हैं। अरे वो पढ़े लिखे शातिर हैं, पढ़े लिखे उनका शातिर भी हो सकता है आदमी। वो चार्ल्स शोभराज पढ़ा लिखा था पर शातिर था, परंतु ये पढ़े लिखे शातिर हैं। तो दिमाग लगाकर कैसे खेल करना है क्या नहीं करना सब इनको जानकारी है। नहीं तो निचली कोर्ट इनके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए क्यों कहती? अगर पहले दृष्टि में अगर वो मामला नहीं होता तो निचली कोर्ट मामला चलाने के लिए कहती नहीं। वो उन्होंने मान्य किया कि ये सबूत हैं और वो जो सबूत हैं जिसमें पैसा डिस्ट्रीब्यूट हुआ, पैसा इकट्ठा हुआ। हाँ, ये मनीष सिसोदिया जी का गाना गा रहे हैं। मनीष सिसोदिया जी को बेल किस कंडीशन में मिली है? तीस लाख का मुचलका भरा है सिसोदिया साहब ने। हर हफ्ते में हफ्ते में दो बार हवलदार के सामने जाकर खड़ा होना पड़ता है, अपनी हाजिरी लगानी पड़ती है। अपने फ़ोन को बंद नहीं कर सकते, जैसे वो एक बैंड लग जाता है वैसा बैंड लगा हुआ है कि फ़ोन आपका बंद नहीं होगा और फ़ोन के अंदर आप अपना जो मैपिंग है वो आप जारी रखेंगे ताकि पता लगे आप कहाँ घूम रहे कहाँ नहीं जा रहे। और तीसरा कि उनके पासपोर्ट जब्त कर लिए गए, ऐसी कंडीशन किन लोगों के खिलाफ लगाई जाती है? आ, आपको जानकारी होगी पद्मजा, ये कोई आम आदमी के खिलाफ इस प्रकार की जिनकी बेल होती है उनके खिलाफ ये सब कंडीशन लगाई जाती है। तो कोर्ट भी समझता है कि क्या मामला है, ऐसा नहीं है। हाँ, आपको गाना गाना आप गाते रहिए, परंतु सच तो यह है कि अभी तक आपको कोई भी किसी भी मामले में आप आपकी सजा कोई खारिज नहीं हुई, ये नहीं कि आपको सजा मिल गई या आपको सजा से खारिज कर देगा।
ठीक है, तो क्लीन चिट तो दूर, बहुत ही शातिराना जो चेहरा है वो उजागर हुआ है।
मुकदमा चल रहा है और मुकदमे में सबूत cbi ईडी ने पेश किए हैं।